देखिए ये उत्राखर अधिनस सेवा चैन आयोग वो मैंने नहीं कहा तत्थियों ने कहा और तत्थियों ने इसपस्ट किया कि ब्रस्टाचार है और उसकी जहांच होनी चाहिए युवाओं के वहिश्य को शुरक्षित किया जाना चाहिए और सरकार खुद कहती कि 45 लोग हम फैली हुई है और हम यहीं की भरतियों को में दे रहे तो सामने आपके साथ इस पस्ट है लोग पॉल्टेक्निक परवक्ता में जिसमें एक पत था तो पांच लोगों को बुलाया जाना चाहिए था उन्होंने आठ लोगों को बुलाया और आठवे को सेलेक्ट कर दिया तो साफ प्रस्टाचार दिख रहा अभी एक छात्र ने अपनी कॉपी मागी है उस कॉपी में साफ साफ कटिंग दिख रही है जो कि उनकी निमा अली कहती है कि रीचेकिंग होती नहीं है रिकाउंटिंग होती है और कांट शांट नहीं होनी चाहिए वो नियम के विरुद्ध है तो बहार जो अंक ताली का में नमर भरे गए है वहां कटिंग है अंदर अलग अलग कटिंग है साफ दिखाई दे रहा है तो ब्रस्टाचार इस पर स्टोरा उसके साथ ही जो अभी जेई और एई का रिजल्ट निकाला है तो जेई के 1766 पदों के सापक्ष तीन गुला है एई के तीन गुने बुलाए हैं वो नियम के साथ है लेकिन जेए के 776 पदों के सापेख्ष, 3721 लोग बुला दिये 5 गुने, तो साप दिख रहा है वो नियम के बिरुद्ध है, अर्थात नीचे के लोगों को सामिल करने की तयारी है, 100 नमर का बाइबा है, तो 100 नमर के इंटरव्यू में बहुत बड़ा हेर फिर हो सकता है, जो क पॉल्टेक्निक परवक्ता में 25 नमर ज्यादा दे कर उसे सेलेक्ट किया गया है, तो प्रस्टा चार की तैयारी जेए में सुरू है, पहले कर चुके हैं, तो सरकार के सामने हमने पक्ष रखा है, सरकार को जाच करनी चाहिए, और जो कॉपी, उस चात्र ने मागए है, उस क राज्य इस्पेसिफिक बरती है, उसमें राज्य का इस्थाई प्रमानपत्र लगता है, लेकिन लोगसेवा आयोक के यहां जाते ही, राज्य का इस्थाई प्रमानपत्र के साथ ही, ओबलिक 10th प्लस 12th education कर दिया, तो यहां तो उत्राखंड में 10th 12th पढ़ने के लिए सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए, अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, धन्यवाद